स्टूडेंट्स, अभी तक हम Raster data मॉडल और Vector data मॉडल दोनों के बारे में विस्तार से पढ़ चुके हैं कि इनके क्या-क्या गुण हैं, क्या-क्या अवगुण हैं, कहाँ इनका ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। अब एक नज़र हम डालेंगे कि Raster और Vector data में अंतर क्या है। हालांकि ये अंतर हम पहले के विवरणों में पढ़ चुके हैं, लेकिन अब इनका एक कंपैरेटिव जो है विवरण हम पढ़ेंगे, कंपैरेटिव एनालिसिस हम करेंगे कि Raster और Vector data में क्या अंतर है। यह हमें पता है कि जब हम भौगोलिक सूचनाओं की मॉडलिंग करते हैं, यानी कि GIS की प्रक्रिया अपनाते हैं, तो धरातलीय आंकड़ा संरचना के लिए यानी कि spatial data के लिए Raster और Vector विधियां दोनों स्पष्ट रूप से अलग-अलग दृष्टिकोण रखती हैं, यानी कि कुछ गुण Raster के हैं, कुछ Vector के हैं, जिनके आधार पर हम spatial data इनपुट करते हैं। तो यहाँ Raster data मॉडल एक सरल संरचना है। Raster data मॉडल एक सरल संरचना है, यानी कि एक बहुत सिंपल डेटा स्ट्रक्चर जो है इसका होता है। लेकिन वहीं डिक्टर जो Vector data मॉडल है वो जटिल संरचना से युक्त होता है। इसकी जो संरचना होती है वो जटिल होती है। इसी प्रकार नंबर दो पे अगर हम देखें तो उपग्रही सूचनाओं के अनुकूल होता है। जो Raster data होता है वो उपग्रही सूचनाओं के अनुकूल होता है। कैसे होता है? क्योंकि जो हमारी सैटेलाइट इमेजरी या एरियल फोटो जो भी होती है वो सारी की सारी Raster फॉर्मेट में उपलब्ध होती हैं, ये हम पढ़ चुके हैं। लेकिन वहीं जब हम इन डेटा को यानी कि उपग्रही सूचनाओं को Vector data मॉडल में कन्वर्ट करते हैं तो वो प्रक्रिया जो है इतनी आसान नहीं होती है और उसको जो है हम डायरेक्ट कंप्यूटर पर नहीं डाल सकते हैं, वो उसके कंपैटिबल नहीं होते, उसके अनुकूल नहीं होते हैं Vector data मॉडल के। उसमें जो है एक बहुत लंबी प्रक्रिया हमें अपनानी पड़ती है। नंबर तीन की अगर हम बात करें तो Raster data मॉडल में जो है कम धरातलीय शुद्धता होती है, यानी कि एक सामान्य सा दृश्य Raster data मॉडल प्रदर्शित करता है। अगर हमें किसी स्थान का मानचित्र देखना है तो हम देखेंगे कि हाँ, एक ओवरव्यू बहुत आसानी से मिल जाता है, एक पूरी सूचना जो है हमें मिल जाती है, लेकिन जो है उसमें शुद्धता नहीं होती है, वो एक्यूरेट नहीं होता है। दूसरी तरफ जो Vector data मॉडल है, Vector data मॉडल में जो वस्तु है या कोई भी आकृति है उसका बहुत शुद्धता के साथ प्रदर्शन किया जाता है। नंबर चार चार अगर हम देखें तो Raster data मॉडल में दो आकृतियों के मध्य ग्रेजुअल ट्रांजिशन दिखता है।
ग्रेजुअल ट्रांजिशन का मतलब ये है कि वहाँ पर एकदम क्लियर कट बाउंड्री हमें नहीं दिखाई देती है, जबकि क्योंकि Vector data मॉडल में जो है एक क्लियर कट लाइन होती है तो वहाँ पर उन सीमाओं का शुद्ध प्रदर्शन होता है। लेकिन Vector data मॉडल में क्योंकि हम पिक्सल्स का प्रयोग करते हैं तो एक ग्रेजुअल जो है ट्रांजिशन उसमें होता है। Raster data मॉडल में हमें पता है कि ग्रिड और सेल्स के माध्यम से जो है लाइन, पॉइंट और पॉलीगन का प्रदर्शन किया जाता है, लेकिन वहीं Vector data मॉडल में जो है एक्स और वाई निर्देशांकों की सहायता से, यानी कि कोऑर्डिनेट सिस्टम के माध्यम से जो है हम Vector data मॉडल में पॉइंट, लाइन और पॉलीगन को दिखाते हैं। Raster जो डेटा मॉडल है इसका सबसे बड़ा जो कमी है वो ये है कि ये स्पेस बहुत ज़्यादा घेरता है और उसका कारण ये है कि ये पिक्सल फॉर्मेट में होता है, है ना, ये पिक्सल फॉर्मेट में होता है तो बहुत ज़्यादा स्थान घेरता है। वहीं Vector जो डेटा मॉडल है उसका फाइल साइज बहुत छोटा होता है और कंप्यूटर में बहुत कम स्थान ये घेरता है, ये बहुत कम स्थान जो है घेरता है। इसी प्रकार अगर हम ये देखें कि Raster data मॉडल बहुत तीव्रता से कार्य करता है, क्योंकि हमारे बहुत सारे जो डेटा इनपुट होते हैं, बहुत सारे जो डेटा होते हैं वो पहले से ही Raster में मौजूद होते हैं, तो उसकी जो वर्किंग है बहुत फास्ट होती है। लेकिन Vector जो डेटा मॉडल है इसमें डेटा एंट्री में तो टाइम लग सकता है, लेकिन जो लास्ट रिजल्ट आएगा वो बहुत शुद्ध होगा। और एक बार हमने चीज़ों को डिजिटाइज कर लिया, उनको जो है कंप्यूटर में फीड कर लिया, तो तीव्रता भी उसमें मिलती है। Vector data मॉडल में तीव्रता के साथ शुद्धता भी मिलती है। इसी प्रकार धरातलीय विश्लेषण की प्रक्रिया में Raster data मॉडल सहज है। कैसे है कि इसके द्वारा हम जो ओवरले की प्रक्रिया है वो बहुत अच्छे से कर सकते हैं। अगर हमें, क्योंकि लेयर्स हमारे पास बनी होती हैं, उन लेयर्स को हम एक दूसरे पर इनपुट कर सकते हैं और स्पेशियल एनालिसिस बहुत अच्छे से कर सकते हैं। वहीं Vector data मॉडल जो है, स्पेशियल Vector data मॉडल में स्पेशियल एनालिसिस इतना आसान नहीं होता जितना कि Raster में होता है। Raster की कमी ये है कि इसके द्वारा जो निर्मित मानचित्र हैं वो अच्छे और साफ नहीं होते हैं। इनकी जो क्वालिटी होती है वो ब्लर होती है और एकदम क्लियर कट जो है मैप्स नहीं बनते हैं। लेकिन Vector data मॉडल जो है वो बहुत अच्छे और परिष्कृत मानचित्र बनाता है। यही कारण है कि जो ज्योग्राफिकल जितने भी एप्लीकेशंस हैं उनके मैप के लिए हम Vector data मॉडल का उपयोग करते हैं।
Raster data model continuous data के प्रदर्शन के लिए उपयुक्त है, यानी कंटिन्यूअस डेटा यानी कि एरिया, कोई बहुत बड़ा क्षेत्र है उसके प्रदर्शन के लिए जो है Raster data मॉडल उपयुक्त है। और वहीं डिस्क्रीट डेटा यानी कि पॉइंट या लाइन अगर है तो वो डिस्क्रीट डेटा कहलाएंगे, उसके प्रदर्शन के लिए Vector data मॉडल जो है वो आदर्श हम उसको कह सकते हैं। तो इस प्रकार जो है अगर हम ये पूछें कि Raster और Vector में से कौन बेहतर, यानी कि हम किसका प्रयोग करें Raster या Vector में से, तो इसको हम इसी तरह समअप कर सकते हैं कि दोनों ही विधियां अपने अपने स्थान पर उपयुक्त हैं, यानी कि इनका Raster और Vector data मॉडल का अपना अपना जो है उपयोग है। इसके साथ दोनों ही धरातलीय आंकड़ों को प्रदर्शित करने के लिए उपयुक्त की जाती हैं, प्रयोग में लाई जाती हैं। और सबसे बड़ी बात, सबसे महत्वपूर्ण बात, Raster और Vector data मॉडल को एक दूसरे में परिवर्तित किया जा सकता है, यानी कि हम Raster को Vector में कन्वर्ट कर सकते हैं और Vector को Raster में कन्वर्ट कर सकते हैं। जो Vector से Raster होता है वो आसान होता है और स्वतः ही कंप्यूटर के माइक्रो प्रोसेसर द्वारा जो है वो कर लिया जाता है। Raster से Vector भी किया जा सकता है, लेकिन ये जो क्रिया है थोड़ी सी जटिल होती है। अब हम इसको जो है अगर उसके माध्यम से देखें तो ये देखिए, ये हमारे जो डेटा है ये Raster से है, आप इसको देख रहे हो, इसकी क्लैरिटी देखिए और इस Vector की क्लैरिटी देखिए। यही धुंधलापन मैप में होगा, जब Raster से मैप बनेगा तो इसी तरह का धुंधलापन जो है मैप पे आएगा और Vector से जब हम मानचित्र बनाएंगे तो वो इसी तरह एकदम क्लियर होगा। ठीक है, इसी तरह आप जो है इन फीचर्स को देखिए, इन फीचर्स को देखिए आप कि यहाँ जो है ये पॉइंट्स दिखाए जा रहे हैं। जो हमारा Vector data मॉडल है उसमें वो बहुत स्पष्ट नज़र आ रहे हैं, जबकि हम Raster में इसको एक सेल के माध्यम से परिवर्तित करेंगे। ये कोई नदी संरचना हो सकती है, आप इसको देखिए, ये जो है कोई नदी संरचना हो सकती है, इसको देखिए, यहाँ पर ये देखिए, ये जो है कोई नदी संरचना हो सकती है, यहाँ पर ये सारी जो है नदी संरचना हो सकती है, कितनी क्लियर है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर हम इसको देखें, जब हमने इसको Vector में परिवर्तित किया तो इनकी क्लैरिटी जो है धूमिल हो गई, यानी कि ये जो चित्र है ये धूमिल बन गई। इसी प्रकार जो है आप इसको जो है क्षेत्र के रूप में देखिए, पॉलीगन के रूप में देखिए कि यहाँ ये जो एरिया है, ये जो एरिया है क्योंकि ये वेक्टर में प्रदर्शित है, इनकी एकदम क्लियर कट लाइनिंग है। लेकिन वहीं जब हमने इनको Raster में परिवर्तित किया तो देखिए सेल्स के रूप में ये किस तरह धुंधलापन आ गया। ठीक है, तो ये Raster और Vector का प्रदर्शन है कि इस तरह से जो है हम जो पॉइंट लाइन और पॉइंट लाइन और पॉलीगन है उसमें इस तरह से जो है स्पष्टता नज़र आती है। ये एक और एग्जाम्पल है कि यहाँ जो है अगर हम देखें तो ये हमारा जो है Raster data मॉडल है, ये इस तरह से जो है हमारा Raster प्रदर्शित होगा और इस तरह से हमारा Vector प्रदर्शित होगा। इसकी क्लैरिटी जो है आप देख सकते हो, बताने की ज़रूरत आपको नहीं है।